हाई गाईज वेलकम बैक टो माई चानल मैं हो सुबम ओर में चैनल को फिरसे एक बार आप उस्वागत है तो आज का वीडियो जो है वो 21 लॉटवाउन का वीडियो आज मैं लेक्या है किस तरह से आप इस लॉटवाउन के पीरिड में अपने वेड को लॉस करें अपने चर्मी को बहुत तेजी से बिलाए और यह सिर्फ आपके एक लंच में परिवत्तन करनी सिर्फ हो जाएगा अगर लंच में आप इस चीज को लेना स्टार्ट करोगी तो प्रेंट्सर की मानूं कि 21 दिन में कमर की चर्मी बहुत तेजी से जाएगी क्योंकि एक समकूर आहार है इसमें मिनरल्स है इसमें फाइबर है इसमें विटमेंस है इसमें प्रोटीन है साही चीजों का मिशन यह एक है जिसको अगर आप अपने लंच सिर्फ रप्लेस करना है और जी भरके खाईएगा इसा कुछ नहीं परेगा फुल में पेस्टी है बहुत सारी चीजों के मिशन से बना रहे है तो कापी अच्छी चीज है अगर आप इसे अपने लंच सिर्फ आपको रिप्लेस करना है और अगर आप इसे लेना इस्टार्ट करोंगे तो फ्रेंड से कीमारी तो मैं पिर से यही चाहना चाहूँ कि वे लेकिन किस तरह से लेना है और कैसे खाना है वो सारी चीज़े में वीडियो में आगे बताऊंगी लेकिन जीवों ने अचारे को ने सब्सक्राइब किया है पटापर से चानल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक चल भूद दिए लंच आइडिया इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए आज मैं आपके लिए प्रोटीन से भरपूर लंच लेकर आई हूं जो कि आपके हाजमे को भी दुरुस्त करेगा और साथ ही साथ वेट लॉस भी करेगा इतना सस्ता और उंदा प्रोटीन आपको कहीं नहीं मिलेगा और वेट लॉ इस भी तो पर्स्टली आपको चाहिए चॉप्ट ओनियन यानि कि प्याज हरी मिर्च एक कटी हुई हरी मिर्च फ्रेश कोरियंडर लीव यानि कि हरी धनिया सम टेमाटोस यानि कि टमाटर आपको जीरा और हेंग लेना है और करी लीट्स और आपको मोंकी डाल लेनी है 100 ग्राम तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की रेस्पी तो पर्स्ट आपको हाफ टेबल स्पून मस्टर डॉल यूज करना है यानि कि आपको मस्टर्ड ऐल फार टेबल स्पून यूज़ करना है फ्रेंड्स मूं की दाल में और भी कई खुबिया है एक आदमी को दिन में जितनी आईरन की आम तोर पर जरूरत होती है उसका 37 फीजदी आईरन अकेले 100 ग्राम मूं से मिल सकता है यही नहीं एक दिन की जरूरत का 13 फीजदी केल्शियम भी 100 ग्राम मूं की दाल से मिल जाता है तो आपको इसमें हींग जीरा हरी मिर्च डालनी है इसके बाद आपको इसमें चॉप्ट ओनियन्स डालना है और आपको फिर करी लीव्स और टेमाटो डालके इसे अच्छे से फ्राइ करना है और प्रेंट्स आपको यह भी रिहान रखना है कि आप इसमें रॉक सॉट यूज़ करेंगे यानि कि सेंधा नमक यूज़ करेंगे, नॉर्मल वाला नमक आप नहीं यूज़ करेंगे और प्रेंट्स अगर आपको विट लॉस करना है तो आप अपनी लाइफ से शुगर और नॉर्मल नमक को बिल्कुल भी अपनी लाइफ से निकाल पे किये आप यहाँ पे सेंधा नमक ही यूज़ करिएगा फिर्ण्स आपको बताना चाहूंगी कि 100 ग्राम मूं की डाल में 347 कैलोरीज होती है 1.2 ग्राम फैट होता है 63 ग्राम कार्बो हाइडरेट होता है 16 ग्राम प्राइबर होता है और 24 ग्राम प्रोटीन होता है यानि कि आपको जितना भी आईरन, प्रोटीन, विटामेन की ज़रुवत है यह आपके लंच में भरपूर मात्रा में आपको देगा और आपका पीट भी भर जाएगा और इसके बाद आपको इसमें पानी डालके इसे अच्छे से पका लेना है आप चाहें तो इसमें कुछ और चीज़े भी एड़ कर सकते हैं आप चाहें तो इसमें भीगे हुए चैने भी यूज कर सकते हैं आप चाहें तो इसमें भीगे हुए राजमें भी यूज करके इसे अच्छे से पका सकते हैं पकने के बाद इसका कुछ ऐसा देखने में लगेगा आप इसमें फ्रेश कोरियंडर लिख डाले और ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है तो फ्रेंट्स मैं इसे अकेले नहीं लेती हूँ इसके साथ मैं कुछ कुकुमवर्स लेती हूँ ये देखिए ये तयार है मेरी डा आप चाहें तो इसको एक रोटी ले सकते हैं आप चाहें तो थोड़ा सा चावल भी ले सकते हैं और आप चाहें तो इसमें राजमा और चने भी डाल सकते हैं तो फ्रेंट्स मैं आपके दो खीरे लेती हूँ ये दाल लेती हूँ दो खीरे लेती हूँ और इसके साथ मैं ए मिनरल से बटामिल से मतलब मैं एक भरफूर डाइट लेती हूँ जिसे कि समपूर आहार के अर्षा मैंने बताया कि आपको अन्लाइब होगाने के जुरत लहीं है आपको अपे घर में अपलेबल है और आपको इसी वे में मिल जाएगे खाना स्टार करिएगा देखिएगा पे अपशा से लेती हूँ और लेती हूँगी डिप्रेंट तरीके हैं वीडियो पहले में बहुत सारे दिनों है तो बुद भी देखनी चेगो और यह एक मैंने सुचा क्यों ना एड़ान कर लेती हूँ आप लोगों की कैटा देरी में वीडियो ज़्दा साथ इंफोर्मेटि आप स्क्रेव के दिघए गिल्ध इंब की जदेखनी है में वीडियो आपकी है।